पंजाब में पढ़ रही कडाके की ठंड के बीच लोगों का अपने घरों से बाहर निकल पाना भी मुश्किल होता जा रहा है गने कोहरे के कारण लोग परिशान हो रहे हैं और गने कोहरे ने अपना कहर हर जगा बरपाया हुआ है और मौसर विभाग ने आज पूरे बंजाब में अगले दो दिनों के लिए रेड अलर्ट जारी कर दिया है साथ ही कई एरियाज ऐसे हैं जहां औरेंज अलर्ट जारी कर दिया गया है जिससे साफ ये जाहिर होता है कि इन दिनों में कडाके की धंड के साथ साथ गने कोहरे का भी असर उतना ही रहेगा तापमान लगातार गिर रहा है जिससे कई सालों का रिकॉर्ड टूड गया है आब भी देखिए पूर रिपोर्ट मैम जिदा मोसम देविच तब दिलियां काफी देख नो मिल रहे हैं होने जिदे टेंपरेचर है उन लगातार बोर कर दे जारे हैं तो अन बाले दिना देविच किस तरह देपरेचर है नहीं हुए बिल्खुल जी सारे रीजिन विची विची वडियां कोड़ वेव कंडिशन्स पड़ियां हुए यहने स्पेशली कोड़ डेज असी पिछले काफी दिना तो रिकॉर्ड कर रहे हैं जिदो के मिनिमम टेंपरेचर पिछले दिना विच नॉमल तो पर या ओल्मस्ट नॉमल चल रहा सीगा बट होनके मिनिमम टेंपरेचर दे कर देंपरेचर ना का ठोण करके जिदिना कोड डे कंडिशन्स अब्सरब कर रहे हैं और यह 10.8 डिग्री संटीग्रेट ना के होन तक 14 जनवरी दा जिदा सेकेंड लुएस्ट डे टाम टेंपरेचर रिकॉर्ड किता गया जो के पहला 2003 दे विच लुएस्ट दास बॉएस् इसी तरह जैसी आज़ दा मिनिममम् टेंपरेचर देखिये था आज 2.8 डिग्री संटीग्रेट इडा रकाट घेता गया जगो के आज़ दा नॉर्मल मिनिमम् टेंपरेचर 6 डीग्री संटीग्रेट यह है झाज्विह लगपक 10.2 डिग्री संटीग्रेट ना मल तो नीच तो क्योंके दोनों डे और नाइट ताम टेम्टरेचर नामल तो काफी नीचे चाल रहे हैं तो एदे करके काफी स्वीर चडियां कोल वेव कंडिशन बढ़ियां हुए हैं और और जड़े तेंचार दने उनावे वेच भी देंस तु वेरी देंस फॉग और कोल वेव कंडिशन इसी तरह रैंड दी प्रेडिक्शन है और एदे वास्ते आइमडी वलों अज रेड एलट और अगले दो दन और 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 अरंज एलट जाही किता गया है मैं जिनदा की अकषरी देखने में एक रहएग सिदो करने ही माधी बीक जरा रहलू इंदी बार दिया हैं मिद दे दे धिरिंग थोड़ी बहुत ही तुप पाई है तो से एक्सपेक्ट कर दिया के एना दिना दे वे चले अस्तरा ही कंडिशन्स रेंग गया but dense to very dense fog or real cold wave conditions निए ओम जडे आंवरे तैन चले राइन देन उपनी यदरे रेंट राइन नुच्छ ने कहा हुँ है